हेलो दोस्तों, नमस्ते, आदाब, सत श्री अकाल and welcome to testbook dot com. बिल्कुल इंडेड नहीं दिखा रहा, एकदम सही दिखा रहा है। और आज हम लोग यहाँ पर बात करने वाले हैं अपने Current Affairs 10 तारीख के। इंडेड नहीं दिखा रहा भाई, एकदम सही चल रहा है, हमें लग रहा था इंडेड दिखा रहा है। तो जल्दी से अपने दोस्तों को, मित्रों को, सहेलियों को इस वीडियो के लिंक को शेयर कर दो, जिससे कि वो भी हमारे साथ जुड़ करके इस वीडियो का फायदा उठा सके और चीज़ों को सीख सके। तो यहाँ पर जितने भी लोग हमारे साथ जुड़े हुए हैं, सबको अगर ऑडियो वीडियो अच्छे से आ रही है तो जल्दी से मुझे यस करके बताएंगे कि सर ऑडियो वीडियो एकदम परफेक्ट है, सब कुछ अच्छे से सुनाई दिखाई दे रहा है। चलिए, सभी कुछ परफेक्ट है, सभी कुछ बढ़िया से आज सुनाई दिखाई दे रहा है। <clears throat> तो गाइज आज है कौन सी, आज है हमारी 10 फरवरी और हम लोग यहाँ पर बात कर रहे हैं Current Affairs को एक अलग ही लेवल पर लेके जाने के लिए। तो जिस काम को करने की हद पार ना हो वो काम करने का काम नहीं, मतलब हद पार करके काम करना चाहिए। लोग बोले अरे यार भाई क्या हो गया इसको, दिन रात मेहनत कर रहा है, ऐसा क्या चीज इसने अपनी जिंदगी में अचीव करना है कि दिन रात की मेहनत इसको यहाँ पर दिखाई दे रही है। तो उम्मीद करते हैं इसी मेहनत के साथ आप सभी लोग यहाँ पर सुबह Current Affairs पढ़ रहे होगे और जल्दी से फटाफट से यहाँ पर जितने भी दोस्त है रिवीजन की तरफ बढ़ते हैं। सबसे पहले अगर हम लोग बात करें तो आज है नेशनल डीवॉर्मिंग डे। ये कौन सी दवा लेकर के बैठे, तो हमारे पेट में जो कीड़े हो जाते हैं उसको अवेयर करने के लिए ये डे मनाया जाता है, है ना। हमेशा हर छह महीने में आपको अपने पेट को डिवॉर्म करना चाहिए। जो हमारे बोल सकते हैं कि पेस्टिसाइड्स होते हैं वो आपके पेट में जा करके दिक्कत ना पैदा करे, इसलिए ये नेशनल डीवॉर्मिंग डे हमारा यहाँ पर बोल सकते हैं कि अवेयर किया जाता है। तो गाइज आज हम लोग घोषित करेंगे कि कल दो बज के बीस मिनट पे किसने आकर के तहलका मचाया था और किसको मिल रहा है एसएससी फ्रेशर बैच नंबर 3 बिल्कुल मुफ्त में, ठीक है। साथ ही साथ अगर आप एसएससी फ्रेशर बैच परचेज करना चाहते हो बेसिक से लेकर के, या आपके बेसिक से लाइव क्लासेस होंगी, प्रैक्टिस करना होगा, देन उसके बाद से आप यहाँ पर टेस्ट दे सकते हैं। कंपटीशन का माहौल होता है, 14 लाख लोग आपके साथ कंपीट कर रहे होते हैं। साथ ही साथ पीडीएफ जो कि रिवीजन के लिए जरूरत है, ये सभी एक पूरी तरीके से हमारा बैच जो है ये पूरी तरीके से 360 प्रिपरेशन कराता है। और साथ ही साथ इस कूपन कोड से आपको डिस्काउंट मिलता है, पंकज सी कूपन कोड डालिए और डिस्काउंट का पूरा फायदा उठाइए, ठीक है ना। <clears throat> तो गाइज अभी तक इतने सारे लोगों को हमने दो बज के बीस मिनट पे जो आते हैं उनको यहाँ पर हमने दे चुके हैं अपने इनाम। चलिए गाइज बात करते हैं इस लीडर बोर्ड की। यहाँ पर ये वो लोग आते हैं जो सेलेक्ट होते हैं और अगला नाम आप लोगों का यहाँ पर आने वाला है। तो testbook पास अगर आप परचेज करना चाहते हो, पैक पास कूपन कोड लगाइए, इतने सारे एग्जाम आपके ओपन हो जाएंगे। तो अभी तक अभी अगर आपने खत्म हो गया है तो जल्दी से इनरोल कर लीजिए। पैक पास लगाने से आपको ये एक साल में <clears throat> एग्जाम में डिस्काउंट मिलने वाला है। रिवीजन शुरू करते हैं, तो जल्दी से फटाफट से रिवीजन के लिए सभी लोग तैयार हो जाएंगे। और यहाँ पर जितने भी नए बच्चे हैं प्लीज <clears throat> सारे क्वेश्चन को अच्छे से बनाइएगा जो हम लोगों ने कल पढ़ा हुआ है। तो चलो एक बार सभी लोग तैयार है तो जय हिंद लिख देंगे। सभी लोग अगर तैयार हैं तो जय हिंद लिख देंगे। सभी लोग एकदम रिवीजन करने के लिए तैयार है तो चलिए सबसे पहला क्वेश्चन यहां पर आता है, daily India daily telecom expo की शुरुआत किसने की है, जो कि हमारे बहुत सारे बिजनेस व्यापार को बढ़ाने के लिए शुरुआत किया गया। नरेंद्र मोदी, अमित शाह है, अश्विनी वैष्णव है या मनसुख मांडविया है। <laughs> टेलीकॉम एक्सपो की शुरुआत किसने की है? टेलीकॉम एक्सपो। तो गाइज यहां पर जनता बोली है सर सही जवाब होना चाहिए इन तीनों में, ऑप्शन नंबर थ्री हमारे जो रेलवे मिनिस्टर है, कम्युनिकेशन मिनिस्टर है, आईटी मिनिस्टर है, उन्होंने यहां पर इसकी शुरुआत की है। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं, रिवीजन का अगला क्वेश्चन है जगन्नाथ चंदू स्कीम, जो कि न्यूज़पेपर हॉकर, नाई, प्रेस वाले, इन सभी के लिए ये स्कीम चालू की है। उसकी दूसरी किस्त दस हजार रुपए दी है किस गवर्नमेंट ने? जनता बोली है सर तमिलनाडु, कर्नाटक, आंध्र प्रदेश, तेलंगाना में अगर बात करेंगे है ना, तो <clears throat> यहाँ पे सही जवाब क्या हो जाएगा? तो जनता बोली है सर सही जवाब हो जाएगा हमारा क्या, आंध्र प्रदेश। <clears throat> वाई एस आर जगन रेड्डी ने इसकी शुरुआत की। Option number three is absolutely correct answer. तीन नंबर वाले बिल्कुल सही जवाब दे रहे। अगला क्वेश्चन बनाते हैं, ब्रूज पासपोर्ट ये किताब किसने लिखी है? दैट वाज द नीलिमा है, सवी विद है या अर्चना सिंह एंड अमी भट्ट है, that was the Ajay Sood and Shivya Nath है। यहां पर क्वेश्चन क्या है, ब्रूज्ड पासपोर्ट किसने लिखी है? तो यहाँ पे जनता बोलेगी सर ये किताब आपने कल दिखाई भी थी, ये डिजिटल नोमैड्स है और ये हमारे सभी एंड विट्स ने लिखी हुई है। तो हम इनके ऊपर टिक करके आगे बढ़ जाते हैं, क्यों यहाँ पे रुकना। <clears throat> ऑस्कर और एमी पुरस्कार विजेता जिनका नाम था रॉबर्ट ब्लैक, इनका निधन हुआ है। एमी पुरस्कार इनको कब दिया गया था? गाइस ये विजुअल इफेक्ट इफेक्ट्स डालते हैं, विजुअल इफेक्ट्स डालते हैं। स्टार वॉर्स जो मूवी है उसमें भी इन्होंने डाला था। आपको बताना है कि कब इनको ऑस्कर मिला, पचहत्तर में, तिरासी में, इक्यानवे में, दो हज़ार तीन में। क्या होना चाहिए गाइस यहाँ पे सही जवाब? तो जनता बोली गया सर आ, इनके अवार्ड्स और ये हमको जो छोड़ के जाते हैं लोग उनके बारे में जानना बहुत जरूरी हो जाता है, क्योंकि 1983 में इनको एमी अवार्ड मिला था, याद रखना है। अगला क्वेश्चन बनाते हैं। तो भैया देखिए कल के हमारे जो विनर हैं, यहाँ पे नाम आपको दिख रहा होगा अनिल बराला। कहते हैं ना किसी को सदस्य से चाहो तो वो चीज तुमको मिल जाती है। तो अनिल यहाँ पे अगर है तो सब लोग अनिल के लिए एक बार ताली बजा देंगे। <clears throat> कल के दो बीस की क्लास में ये लीडर बोर्ड पे नंबर एक पर थे, तो गाइस एक बार ताली बजा दीजिए अनिल के लिए सभी लोग। <clears throat> एक हफ्ते के अंदर आपको ये सारी चीजें मिल जाएंगी। आगे चलते हैं, पूर्व एशियाई स्वर्ण पदक में जिन्होंने मेडल जीता था, गोल्ड मेडल जीता था, कल हमको छोड़ करके गए हैं, जिनका नाम है, क्या नाम है, प्रवीण कुमार सोबाती। कौन से साल में इन्होंने राष्ट्रमंडल खेलों में, मतलब जो कॉमनवेल्थ गेम में, उसमें सिल्वर मेडल जीता था? चौवन में, छाछठ में, अठहत्तर में, अस्सी में। गाइज इन्होंने इसी साल हमारे एशियन गेम्स में भी जीता और इसी साल जो है <coughs> वो राष्ट्रमंडल कॉमनवेल्थ खेलों में भी जीता। तो गाइज यहाँ पे सही जवाब है ऑप्शन नंबर दो। ऑप्शन नंबर दो जितने लोग बोल रहे हैं उनका जवाब बिल्कुल यहाँ पर सही है। दो नंबर वाले मुस्कुरा भी रहेंगे। आगे बढ़ते हैं, अनिल आज दिख ही नहीं रहा है खुशी के मारे।
जलकुंभी से साड़ी बनाने के लिए किसने, किस फाउंडेशन ने शुरुआत की है? That was the Pratham and Akanksha है। देन उसका से स्वच्छता पुकारे हैं, स्माइल फाउंडेशन है या काथा एंड गिव वेल है। क्या होना चाहिए दोस्तों सही उत्तर? सर ने क्या पूछा है? जलकुंभी से साड़ी बनाने का जो प्रोसेस है वो किसने शुरू किया हुआ है? <clears throat> तो दोस्तों याद रखिएगा ये हमारे लिए काफी इंपॉर्टेंट हो जाता है और <clears throat> यहां पर होना चाहिए स्वच्छता पुकारे एंड नेचर क्राफ्ट, ये हमारा फाउंडेशन है, ऑप्शन नंबर टू है ना। रिवीजन करना बहुत जरूरी होता है, तो कल की पहले रिवीजन करते हैं। गाइस समुद्री पानी को पीने के अनुकूल बनाने के लिए, समुद्री जो पानी है उसको पीने के अनुकूल बनाने के लिए कौन सी हमारी आईआईटी काम कर रही है? मंडी है, गांधीनगर है, जोधपुर है या भुवनेश्वर है? क्या होना चाहिए दोस्तों जल्दी से? तो <clears throat> यहां पे हम लोग 200 के ऊपर चलते हैं, रिवीजन चल रहा है अभी आपका। तो गाइज यहां पे अगर आप देखेंगे कि हमारे जो समुद्री पानी को पीने योग्य बना रही है उसका नाम है IIT Gandhinagar. IIT Gandhinagar is right answer है ना, यहां पर यह काम कर रही है। अगला क्वेश्चन है, अंतरिक्ष स्टेशन को किस वर्ष में अपना संचालन बंद करके प्रशांत महासागर के नीमो पॉइंट में समाना पड़ेगा? 25 में, 30 में, 35 में, 40 में। नासा ने कल बोला है कि भैया यहां पर हमें कौन सा जो है वो पॉइंट, कौन से साल में हम अपने जो अंतरिक्ष में इनका स्पेस स्टेशन उसको खत्म कर देंगे। यहां जनता बोले इसका सही जवाब होना चाहिए, बिल्कुल 2030 की तरफ जनता जा रही है, 2030 इज राइट आंसर। अगला क्वेश्चन ठोक लेते हैं, एशिया का सबसे अमीर व्यक्ति कौन बन गया? गौतम अडानी, मुकेश अंबानी, रतन टाटा, शिव नादर। तो भैया आपने देखा था कि भैया ये हमारे मुकेश अंबानी को पीछे करके सबसे अमीर व्यक्ति बन गए। तो इन दोनों का नाम एक साथ आता है, अडानी और अंबानी। तो Adani is right answer, Adani यहां पर बिल्कुल सही उत्तर है। अगला क्वेश्चन ठोक लेते हैं, यहां पे आपको बताना है कि इनमें से जम्मू कश्मीर के साथ कौन है जो हसन रोड कंस्ट्रक्शंस के साथ मिलकर के समझौते पर हस्ताक्षर कर रहा है? Jammu smart city, Kashmir smart city है, आगरा स्मार्ट सिटी है या झांसी? तो गाइस मैंने बोला था इन दोनों को हटा दो, इनका क्या काम है, जम्मू कश्मीर में इनका क्या काम है, तो इनको हमने हटा दिया। अब यहां पर हम जम्मू स्मार्ट सिटी की तरफ चले जाते हैं, एक नंबर यहां पर करके आ जाएंगे। तो हसन रोड कंस्ट्रक्शन और जम्मू स्मार्ट सिटी लिमिटेड ने एक साथ मिलकर के जो अप्सरा रोड सड़क है उसको बनाने के लिए कोलैबोरेट किया है। यहां पे आपको बताना है कि हमारे विश्व व्यापार परिषद, जिसको आप लोग वर्ल्ड सस्टेनेबल डेवलपमेंट रिपोर्ट बोलते हो, उसका सबसे नया मेंबर कौन बना है? जीएसडब्ल्यू रिलायंस है, जनरल इलेक्ट्रॉनिक है या अदानी या अदाबी कंज्यूमर्स है? तो जनता यहां पर बताएगी सर <clears throat> हमारे यहां की सबसे बड़ी स्टील कंपनी जिसको आप लोग जिंदल स्टील वर्क ग्रुप बोलते हो, जिंदल का नाम आप सभी ने सुना ही होगा, उनको यहां पर वर्ल्ड सस्टेनेबल डेवलपमेंट का जो हमारा काउंसिल है उसका सबसे नया मेंबर बन गया है, नया नवीला सा मेंबर है। तो गाइज यहां पर जितने लोग जिंदल स्टील वर्क्स बोले, जेएसडब्ल्यू, उनका जवाब बिल्कुल सही है। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं, जीवन रक्षा पदक शैली में रेलवे के जो सुरक्षा बल है, जिसको रेलवे प्रोटेक्शन फोर्स बोलते हैं, कितने कर्मचारियों को यह पुरस्कार दिया गया है जीवन रक्षा पदक? सात है, ग्यारह है, आठ है या तीस है? तो जनता ने बोला था कि सर, सर आपने कल बताया था कि सात हमारे संसद ग्राम योजना में तेलंगाना के गांव है दस में, और साथ ही साथ यहां पर हमारे सात जो है कर्मचारियों को दिया गया है सुरक्षा पदक। तो आप इस तरीके से याद कर सकते हो, seven is a correct answer. अगला क्वेश्चन यहां पर नहीं है। तो गाइज इस तरीके से हमारे कल का रिवीजन हम लोगों ने यहां पर किया। रिवीजन बहुत जरूरी होता है। तो दोस्तों क्या आपको जनवरी के पूरे Current Affairs का रिवीजन करना है, चाहे वो हमारे इंपॉर्टेंट अपॉइंटमेंट्स हो, चाहे बुक्स हो, चाहे अर्थर हो, चाहे हमारे गवर्नमेंट के स्कीम्स हो, क्या पूरा का पूरा रिवीजन करना है? जल्दी से एक बार यहां पर बताएंगे। रिवीजन करना है तो हम लोग उसके लिए सैटरडे का दिन मुकर्रर कर लेंगे। सैटरडे या संडे के दिन हम लोग पूरा जनवरी का रिवीजन कर लेंगे, जिससे कि हमारे आने वाले एग्जाम में जनवरी हमारी एकदम पक्की हो जाए। ठीक है, तो गाइज यहां पर जल्दी से हाथ उठा देंगे। ढाई सौ के ऊपर चलते हैं। हेडलाइंस को शुरू करने से पहले ढाई सौ के ऊपर गाइस जल्दी से सभी लोग, हेडलाइंस आज की बहुत इंपॉर्टेंट है। एसएससी के नए चेयरमैन बने, उनके ऊपर भी बात करेंगे। एसएससी के नए चेयरमैन और बहुत ही इंपॉर्टेंट हो जाते हैं। एसएससी की जो कार्यशैली है उसके ऊपर जो उंगलियां उठ रही थी, गवर्नमेंट ने एक कमेटी बनाई और उसके उन्होंने उस कमेटी के तहत एसएससी के नए चेयरमैन बनाए। तो गाइस बहुत सारी बातें हम यहां पर करने वाले हैं, है ना। आज की हेडलाइंस है बहुत इंपॉर्टेंट, तो सभी लोग यहां पर जल्दी से जिन, जिनकी आंखें जो थोड़ी सी बंद हो रही हैं, नींद आ रही है, आंखें खोलते हैं और धमाका मचाते हैं। मुझे यहां पर ढाई सौ बच्चे दिखने चाहिए हेडलाइन शुरू करने से पहले। ठीक है, यहां पर लोगों ने बोला सर रिवीजन करना चाहिए, तो भैया जो तुम्हारा हुक्म है, तुम्हारा हुक्म सर आंखों पर। चलिए आगे चलते हैं। यहां पर आता है सबसे पहले एस किशोर। सबसे पहला ही क्वेश्चन है, S Kishore appointed as a chairman of SSC, staff selection commission के नए चेयरमैन बने और उम्मीद करते हैं कि इनके आने से एसएससी का जो प्रोसेस है और अच्छा हो जाए। तो हमारे यहाँ पर एक कमेटी ऑफ कैबिनेट है, उन्होंने कुछ अपॉइंटमेंट कल किए हुए हैं, वो याद रखना है। जिसमें सबसे पहला इंपॉर्टेंट आता है S Kishore become the new chairman of SSC. समझ रहे हो कि नहीं? अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। मिशन वात्सल्य, हमारे चिल्ड्रन प्रोटेक्शन और रिहेबिटेशन, जो हमारे बच्चे आ, बोल सकते हैं कि किसी तरीके से अनाथ हो जाते हैं या उनको संरक्षण देना है, तो हमारे जो आ, <coughs> महिला और बाल मंत्रालय है स्मृति ईरानी जी के पास, उन्होंने एक मिशन की शुरुआत की जिसका नाम है मिशन वात्सल्य। किसने शुरू किया बेटा? हमारे women's and child development ministry ने। किस लिए? बच्चों को संरक्षण देने के लिए। बात चमकी कि नहीं? अगला देख लेते हैं, तिब्बत की जो हमारे एक्सिल गवर्नमेंट है, निर्वासित गवर्नमेंट है तिब्बत की, चाइना बोलता है हमारा हिस्सा है, उन्होंने जो हमारी निर्वासित गवर्नमेंट है उन्होंने एक म्यूजियम की शुरुआत करी है हिमाचल के धर्मशाला में। हिमाचल के धर्मशाला में एक म्यूजियम की शुरुआत की है, ठीक है, इसके ऊपर भी हम लोग डिटेल में बात करने वाले हैं। आगे चलते अगला क्वेश्चन क्या है, महात्मा गांधी यूनिवर्सिटी है ना, कोट्टयम डिस्ट्रिक्ट में महात्मा गांधी की यूनिवर्सिटी है, वहां ने फ्रेंच इंस्टीट्यूशन के साथ कोलैबोरेशन किया है। तो बेटा क्वेश्चन पूछा सकता है, महात्मा गांधी यूनिवर्सिटी ने किसके साथ मिलकर के कोलैबोरेशन किया अपने सेंटर को बढ़ाने के लिए? तो फ्रेंच इंस्टीट्यूशन के साथ। क्या पूरी डिटेल थी, डिस्कस जरूर करेंगे। लॉरेन जो हमारा विश्वविद्यालय है फ्रांस का, उसके साथ क्या क्या चीजें डील साइन हुई है, पूरी डिटेल में बात करेंगे।
आदित्य ठाकरे ने व्यूइंग डेक की शुरुआत की है। दादर का जो हमारा आ, बोल सकते हैं छत्रपति शिवाजी बीच है, वहां पर एक डेक, एक तैरता हुआ जहाज है जिसमें जाकर के आप अरब सागर की सारी की सारी चीजों को देख सकते हैं। तो आदित्य ठाकरे ने हमारे शुरुआत की एक व्यूइंग डेक की, जो कि हमारा दादर मुंबई में देखने को मिलेगा। अगला क्वेश्चन यहां पर आपको दिख रहा होगा, एस जयशंकर चार दिनों की यात्रा पे ऑस्ट्रेलिया और फिलीपींस गए। कहां पर? ऑस्ट्रेलिया और फिलीपींस गए। कौन? हमारे डॉक्टर एस जयशंकर। कौन गया बेटा? डॉक्टर एस जयशंकर चार दिनों की अपनी यात्रा पर गए ऑस्ट्रेलिया और फिलीपींस। चार नहीं छह दिन होना चाहिए, छह दिनों की यात्रा पे गए। ठीक है, चलिए आगे चलते हैं। Manoj Ahuja become the new agriculture secretary. भैया एसएससी को बनाने के बाद वही committee, appointment committee of cabinet, जो कैबिनेट मिनिस्ट्री के द्वारा काम की थी, मतलब सरकारी सब कुछ देखती है, इन्होंने एग्रीकल्चर सेक्रेटरी को भी बनाया और उनका नाम क्या बेटा? मनोज आहूजा। मनोज आहूजा को तो बेटा आपने देखा कि एसएससी के नए चेयरमैन बने और एग्रीकल्चर के नए सेक्रेटरी बने हुए हैं। ठीक है, दोनों नाम बहुत इंपॉर्टेंट है। <coughs> ठीक है, दोनों नाम बहुत इंपॉर्टेंट है, आपको याद करना ही पड़ेगा, कोई ऑप्शन ही नहीं है भाई। अगला क्वेश्चन है राइटिंग विद फायर। यहां पर यह आ जाती है एक डॉक्यूमेंट्री जो आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। पहली इंडियन डॉक्यूमेंट्री है जो कि एकेडमी अवार्ड के लिए नॉमिनेट हुई है। पहली इंडियन डॉक्यूमेंट्री, क्या नाम है बेटा? Writing with fire. Detail में बात करेंगे किसने इसको निर्देशित किया है, क्या क्या बातें है, सारी बातें करने वाले हैं तो, लेकिन नाम याद कर लेते हैं अभी। राइटिंग विथ फायर पहली इंडियन डॉक्यूमेंट्री है जो एकेडमी अवार्ड्स के लिए नामित की गई है। अगला क्वेश्चन है यहां पर, ताइवान को यूएस अमेरिका 100 मिलियन डॉलर का सपोर्ट दे रहा है पैट्रियट डिफेंस सिस्टम बनाने के लिए। ताइवान एक छोटा सा देश है लेकिन चाइना के पड़ोस में, लेकिन डरता नहीं है, है ना। बोलता है बेटा छोटा बच्चा समझ के हमको ना आंख दिखाना रे, चाइना को सीधे बोलता है और सपोर्ट कर रहा है यूएस। यूएस जो है उसको 100 मिलियन जो है वो यूएस डॉलर दे रहा है, क्या बनाने के लिए? पैट्रियट डिफेंस सिस्टम। किस देश को? ताइवान को दे रहा है। अरे भाई चमक रही है बात की नहीं, चमक रही तो अभी हम लोग 300 नहीं हुए, जल्दी से एक बार हम लोग छह पंद्रह हुआ, जल्दी से 300 लोग हो जाते हैं। भाई यार जो लोग नए जुड़ रहे हैं, पुराने बच्चे तो मुझे पता है कि वो एकदम धमाका बन के जुड़े रहते हैं, नए बच्चे जितने भी हैं वो प्लीज पूरा वीडियो देखिए, एक एक चीज समझ में आने वाली है, सारी इंपॉर्टेंट पॉइंट। शायद इतना कंटेंट आपको कहीं नहीं मिलता है। सबसे पहले तो अपनी टीम का धन्यवाद देंगे कि रात भर जग के वो ऐसा कंटेंट आपके लिए लेकर के आते हैं। <clears throat> अगला क्वेश्चन है यहां पर ग्लेन एंड फार्मा कंपनी, जिसको आप लोग जीएनके बोलते हो, ये हमारी एक स्प्रे बना रही है, नाक में डालने वाला स्प्रे, जो कि कोरोना वायरस को और बाकी के जो वायरसेस है उनको खत्म कर देगा। तो यह हमारी ग्लेन एंड फार्मा कंपनी जो कि कनाडा बेस्ड सेनोटाइज के साथ मिलकर के नोजल स्प्रे बना रही है, जो कि कोरोना वायरस को नाक में ही खत्म करने का काम करेगा।
ठीक है, इंडियन साइंटिस्ट ने एक नया प्लेटफॉर्म डेवलप किया है जिससे कि कोरोना वायरस को डिटेक्ट किया जा सकता है। वो क्या है डिटेल में बात करेंगे। तो इंडियन साइंटिस्ट जो है उन्होंने इसको डेवलप किया हुआ है कोरोना को पकड़ने के लिए, मतलब कोरोना को आम बीमारी बनाने की पूरी कोशिश की जा रही है। हमने कल देखा था कि पहले यूएस यूके ने, मतलब ब्रिटेन ने एक दवाई बना ली है कोरोना वायरस की। हमने देखा कि एक नोजल स्प्रे बनाया जा रहा है, आसानी इसका डिटेक्ट किया जाए, वो सारी चीजें हो रही हैं। कोरोना को बिल्कुल आम बीमारी बना के छोड़ने वाले हमारे साइंटिस्ट। अगला क्वेश्चन है, यहां पर हमारे ministry of culture organise first kind of global museum summit. हमारे यहां के जो कल्चर सांस्कृतिक मंत्रालय है जी रेड्डी सी साहब के पास, इन्होंने पहला अपनी तरीके का एक म्यूजियम समिट का आयोजन किया जो कि दो दिनों तक चलने वाला है। तो हम लोग इसके ऊपर भी डिटेल में बात करने वाले हैं। यहां पर आपके सामने है एक व्यक्ति जो हमको छोड़ करके गए हैं, डॉक्टर एम गंगाधरन, जिनकी मृत्यु हुई कल। ये एक इतिहासकार, लेखक और सांस्कृतिक कार्यकर्ता थे। 89 ईयर्स में हमको छोड़ करके गए। नाम क्या बेटा? डॉक्टर एम गंगाधरन। हाँ, ये हमको छोड़ कर गए। चलिए, जे एंड के पहला ऐसा हमारा स्टेट बनने वाला है जो कि पूरे राज्य को सिंगल विंडो सिस्टम से कनेक्ट कर देगा। जम्मू कश्मीर एक पहला ऐसा राज्य यूनियन टेरिटरी बनने वाला है जो पूरे अपने राज्य को सिंगल विंडो सिस्टम से कनेक्ट करने का काम करने वाला है। हरियाणा अप्रूव, हरियाणा ने पहली बार किसी भी धर्म में अगर आप परिवर्तन कर रहे हैं तो आपके खिलाफ जो है वो चार्जेस लगाए जाएंगे। तो धर्म, धार्मिक धर्मांतरण पर हमारे गैर कानूनी बनाने वाला है ना, <clears throat> रोक लगाने के उद्देश्य से ये गैर कानूनी बनाने वाला पहला राज्य बन चुका है कि अगर आप इस राज्य में और अपना धर्म परिवर्तन कर रहे हैं तो आपको यहां पर कानून बना दिया गया है। चलिए तो गाइज यहां पर नीति आयोग ने कोलैबोरेट किया हुआ है हेल्थ एजेंसी जिसका नाम है यूएसएआईडी। यूएसएआईडी का फुल फॉर्म है इंटरनेशनल डेवलपमेंट, जो हमारे अमेरिकन एजेंसी है उसके साथ मिलकर के इन्होंने क्या किया है, अपने हेल्थ अपने हेल्थ सिस्टम को सुधारने के लिए कोलैबोरेशन किया है, समझौता किया हुआ है। तो गाइज ये थी हमारे इंपॉर्टेंट न्यूज, इंपॉर्टेंट हेडलाइंस जिसको बहुत ध्यान से देखना था और इसी पे आधारित एमसीक्यूज और डिटेल में स्टैटिक फैक्ट हम लोग यहां पर बात करने वाले हैं जो एग्जाम में हमारे लिए बहुत महत्वपूर्ण होने वाले हैं। तो गाइज यहां पर एक बार फिर से मैं चाहता हूं सभी लोग, बेटा पीडीएफ आपको मेरे टेलीग्राम चैनल पर मिलेगा, उसके लिए आपको अंत तक जुड़ा रहना पड़ेगा तभी लिंक मिलेगा। जो मैं उन्हीं को यहां पर लिंक देता हूं जो पूरे वीडियो को देखने की आदत डालते हैं। तो एक बार जल्दी से रिवीजन करते हैं, सभी लोग बहुत ध्यान से देखेंगे। जल्दी रिवीजन के लिए यहां पर हम लोग वापस से चलते हैं, फटाफट रिवीजन करेंगे ना, ये इतनी न्यूजेस हैं इनको रिवीजन कर लेते हैं। सबसे पहले GS Kishore become the new chairman of SSC, staff selection commission के नए चेयरमैन बने हैं एस किशोर। अगला क्वेश्चन यहां पर क्या है, मिशन वात्सल्य, बच्चों को संरक्षण देने के लिए एक स्कीम चलाया है हमारे महिला और बाल विकास मंत्रालय ने, मिशन वात्सल्य। अगला क्वेश्चन देखते हैं, यहां पर ताइवान की जो एक्सेल गवर्नमेंट है उन्होंने धर्मशाला में एक म्यूजियम की शुरुआत की है। अगला क्वेश्चन है, महात्मा गांधी यूनिवर्सिटी कोट्टायम की इन्होंने फ्रेंच इंस्टीट्यूशन के साथ मिलकर के साझेदारी की है जिससे कि साइंटिफिक रिसर्च को और आगे लेकर के जा सके।
आदित्य ठाकरे ने दादर मुंबई में एक व्यूइंग डेक जिसमें अरब सागर की झांकियां देख सकते हैं उसकी शुरुआत की है। अगला क्वेश्चन है, जयशंकर अपनी छह दिनों की यात्रा पे ऑस्ट्रेलिया और फिलीपींस जा रहे हैं। अगला क्वेश्चन है, मनोज आहूजा, एक बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, एग्रीकल्चर सेक्रेटरी बने हैं यहां पर। हमारे वही appointment committee for of cabinet ने यह डिसीजन लिया है कि मनोज आहूजा साहब को बनाइए एग्रीकल्चर सेक्रेटरी। अगला क्वेश्चन है, राइटिंग विथ फायर इंडिया की पहली डॉक्यूमेंट्री है जिसको नॉमिनेट किया गया है एकेडमी अवार्ड्स के लिए। किस लिए बेटा? एकेडमी अवार्ड्स के लिए नॉमिनेट किया गया, पहली डॉक्यूमेंट्री है। अगला क्वेश्चन है, भारत ने 100 मिलियन, सॉरी भारत ने नहीं, भारत की कहां पास इतना पैसा है, अमेरिका ने 100 मिलियन का सपोर्ट दिया ताइवान को, किस लिए? पैट्रियट डिफेंस सिस्टम बनाने के लिए। पैट्रियट डिफेंस सिस्टम बनाने के लिए हमारे जो ताइवान है उसको 100 मिलियन का सपोर्ट दिया है किन चचा ने? यूएस ने। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं, ग्रेन जीएनके जिसको आप लोग बोलते हैं, इन्होंने नोजल स्प्रे बनाया है जिसका नाम है फैबी स्प्रे। इंडिया में किसकी मदद से? कनाडा के सैनिटाइज रिसर्च की मदद से। इसमें नाइट्रिक ऑक्साइड की मदद से ये हमारी नाक में जाएगा और पूरे के पूरे वायरस बैक्टीरिया को खत्म करेगा। इंडियन साइंटिस्ट ने एक नई टेक्निक डेवलप की है कोविड को जांच करने की, और उस इंस्टीट्यूशन का नाम है Jawaharlal Nehru centre for advance scientific research. Detail में बात करने वाले हैं। मिनिस्ट्री ऑफ कल्चर ने यहां पर एक अपने तरीके का पहला पहला आयोजन किया है म्यूजियम समिट के नाम से, जिसको जानते हैं। ये 15 से 16 फरवरी तक चलेगा। यहां पर हमारे डी गंगाधरन जो हमको छोड़ करके गए हैं, एक लेखक, एक सामाजिक कार्यकर्ता थे, इनके ऊपर भी डिटेल में बात करेंगे। साथ ही साथ जम्मू कश्मीर पहला ऐसा राज्य बना जिसने पूरे के पूरे राज्य को, पूरे के पूरे अपने केंद्र शासित प्रदेश को सिंगल विंडो सिस्टम से कनेक्ट कर दिया है। और हरियाणा ने धर्म परिवर्तन करने वालों के लिए कानून का जो है वो लोकार्पण किया है, एक नया कानून लेकर के आया है हरियाणा वाले। और नीति आयोग और यूएस की हमारी जो इंटरनेशनल डेवलपमेंट फंड है हेल्थ केयर के लिए आपस में कोलैबोरेशन किया है। तो गाइज ये थे हमारे आज के वो हेडलाइंस जो आपको यहां पर एमसीक्यूज में दिखने वाले हैं। गाइस सभी लोग तैयार है एमसीक्यूज को ठोकने के लिए? बेटा सर थोड़े धीरे <laughs> गले के बारे में सोच रहा है, ठीक है यार, हैं? गिरते हैं सहसवार मैदाने जंग में वो तिफ क्या जाने जो घुटनों के बल चलते। भाई सहसवार है, गिरेंगे उठेंगे फिर चलेंगे फिर दौड़ेंगे, समझ रहे हो कि नहीं? चलिए दोस्तों तो शुरू करते हैं Current Affairs. <laughs> यहां पर सबसे पहला आता है, महिला और बाल विकास मंत्रालय ने अनाथ निराश्रित बच्चों के लिए, है ना, कौन सी स्कीम की शुरुआत की है? मिशन समर्थ है, वात्सल्य है, रक्षक है या मिशन योद्धा है? ठोकते चलो क्या होना चाहिए <clears throat> जल्दी से। 360 के साथ शुरुआत करते हैं, 360 यहां पे जल्दी से करते हैं। तो यहाँ पे जनता बोल रही है कि सर सही उत्तर होना चाहिए, मुझे भी लग रहा है कि सर सही उत्तर होना चाहिए मिशन वात्सल्य। मिशन वात्सल्य यहां पर सही जवाब है। दो नंबर यहां पर जितने बच्चे बोल रहे हैं उन सभी को नंबर मिलेगा। बेटा किसने शुरू किया है? महिला बाल विकास मंत्रालय। बेटा इसकी हमारे मिनिस्टर कौन है? कमेंट तुम ही लोगों को करना है। आरती ये सब बहुत इजी क्वेश्चन है।
महिला और बाल विकास मंत्रालय बेटा किसके पास है? यहाँ पे जनता बोलेगी सर उन्हीं साहब के पास है, स्मृति ईरानी ना, स्मृति ईरानी के पास है। <clears throat> बेटा इन्होंने किताब भी लिखी हुई है स्मृति ईरानी ने, इसका नाम क्या बेटा? उसका नाम है लाल सलाम। क्या नाम बेटा? लाल सलाम। किताब किसने लिखी हुई है? स्मृति ईरानी ने। बेटा ये कहां से, कौन सी कॉन्स्टिट्यूएंसी, कौन सा संसदीय क्षेत्र है? तो बेटा यूपी का अमेठी से चुनकर के आई है बेटा। कहां से चुन के आई है? अमेठी से चुनकर के आई है। राहुल गांधी को हराया था, इसीलिए इनको इतना बड़ा पोस्ट दिया गया है, है ना। कहते हैं ना कि <laughs> कहीं कभी रिस्क लेना पड़ता है। तो भैया ministry of women's and child development याद रखिएगा, स्मृति ईरानी है, लाल सलाम किताब लिखी है, अमेठी से ठोक के आई है, <clears throat> जीत के आई है, ठोक के नहीं है। बोलो सर जी हर चीज ठोक के ही आई है। तो गाइज यहां पर मैंने आपको बताया कि ये क्या है, तो चाइल्ड प्रोटेक्शन सर्विसेज स्कीम के तहत ये यहां पर लाया गया है। दोस्तों एक बात बताइए, <clears throat> हमारे यहां पर कौन सा वो आर्टिकल है, सभी लोगों को जवाब देना है, कौन सा वो आर्टिकल है जो ये बताता है कि चाइल्ड लेबर बैन है, आप यहां पर बच्चों से काम नहीं करा सकते हैं। चाइल्ड लेबर के बारे में बेटा कौन सा हमारा आर्टिकल बताता है कि 6 से 14 साल के बच्चे फैक्ट्री में काम नहीं करेंगे। ठोकते चलो बेटा, यहाँ पे बताओ कौन सा आर्टिकल है। <clears throat> तो यहाँ पे जनता बोली है सर ये ये पिछली बार के हमारे एग्जाम में पूछा गया था, ये हमारे फंडामेंटल राइट में हमारे शोषण के विरुद्ध अधिकार, राइट अगेंस्ट एक्सप्लोइटेशन में 23 और 24 जो आर्टिकल है उसमें 24 नंबर वाले में ठोका गया है कि आप जो है चाइल्ड लेबर, बच्चों से काम नहीं करा सकते बेटा, बच्चों से काम कराएंगे तो आपको जो है वो सुप्रीम कोर्ट घसीट लेगा बेटा। 24 नंबर, <laughs> कई लोग 23 नंबर बोले बेटा, कंफ्यूज है। 23 नंबर में बेटा क्या है? 23 नंबर में ह्यूमन ट्रैफिकिंग है बेटा, ह्यूमन ट्रैफिकिंग और क्या बेटा उसके साथ साथ ह्यूमन ट्रैफिकिंग के साथ साथ यहां पर आप देखेंगे फोर्स लेबर है, बंधुआ मजदूरी है। तो बेटा गलतियां यही करते हैं, छोटी छोटी सी गलतियां नंबर हमारे गायब करवा देती हैं। तो बेटा तुम लोग गलती करने वाले हो। 23 में क्या है? बंधुआ मजदूरी और मानव तस्करी। बेटा 24 में क्या है? चाइल्ड लेबर है। एक बार ठोकते चलो, सब लोग कर लोगे एग्जाम में कि नहीं? चलो ये कौन सा अधिकार है? राइट अगेंस्ट एक्सप्लोटेशन, शोषण के विरुद्ध अधिकार है। ठोको बेटा, चलो बेटा जल्दी ठोको। <clears throat> आगे चलते अगला क्वेश्चन है हम यहाँ पे। <clears throat> फरवरी 2022 में निर्वासित तिब्बत सरकार ने एक के राष्ट्रपति जिसका नाम है पेनपा सिंह किस शहर में एक नए तिब्बत संग्रहालय का उद्घाटन कर रहे हैं? धर्मशाला है बाबू, शिमला है, पालमपुर है या बद्दी है? बेटा कहां पर एक ये संग्रहालय की शुरुआत कर रहे हैं? हाँ <clears throat> तो जनता यहां पर बोल रही है सर सही उत्तर होना चाहिए निर्वासित जो तिब्बती सरकार है वहां के राष्ट्रपति पेनपा सिंह ने एक शहर में हमारे देश के हिमाचल प्रदेश के धर्मशाला में इसकी शुरुआत की है। बेटा यहां पर क्या बोला है? धर्मशाला होना चाहिए, कंप्यूटर जी टिक करना भूल गए। तो धर्मशाला में बेटा इसकी शुरुआत की गई है, यहां पर याद रखना है। नाम क्या है? पेनपा सिंह। 9 फरवरी को इसकी शुरुआत की है। तिब्बत के संग्रहालय का उद्घाटन उद्घाटन किया इन्होंने, ठीक है। यहां पर ऑब्वियस सी बात है जो हमारा तिब्बत है किस लिए बेटा फेमस है? बौद्धिज्म के लिए, बौद्ध धर्म के लिए ये हमारा फेमस है। यहां पर दलाई लामा आपको देखने को मिलेंगे जो कि हमारे तिब्बत में धर्म गुरु हैं, है ना। चाइना यहाँ पर अपना पूरा वर्चस्व बताता है। ये जो हमारा उद्घाटन, ये जो है ये क्या दिखाएगा, तो ये हमारा अंतरराष्ट्रीय संबंध, हमारे तिब्बत का कल्चर, ये सारी चीजों को यहाँ पर दिखाएगा। ये चीजें हमको याद रखनी है, काफी इंपॉर्टेंट है। गाइस तिब्बत की कैपिटल लहासा है, ये भी हमको याद रखनी है। तिब्बत की कैपिटल क्या बेटा? लहासा है, याद रखना है आपको बेटा। अगर नहीं याद हो रहा है प्लीज ये सारी वीडियो को पूरा देखा करिए। जितने नए बच्चे हैं, जितने भी नए स्टूडेंट हैं, आप लोगों से अनुरोध है सोना नहीं है, यहाँ पे हमको 400 के ऊपर लेकर के आना है। जितने भी नए लोग हैं आप लोग सपोर्ट रखिए, है ना। हम लोग यहाँ पे कितने हो जाएंगे, 400 लोग हो जाएंगे साढ़े छह बजे तक। तो एक बार जितने भी चैन से सो रहे हैं थोड़ा सा जग जाओ बेटा, थोड़ा सा जग जाओ यार। कितने बजे? साढ़े छह बजे। तो बेटा ताकत लगाओ सभी लोग। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। देखो देखो ये तिब्बत है, <laughs> ये हमारा तिब्बत है, चाइना का हिस्सा है, और यहां पर धर्मशाला है। कहां पर बेटा? हिमाचल प्रदेश में। कहां पे बेटा? हिमाचल प्रदेश में। पूरे इंडिया का सबसे ज्यादा highest elevation stadium, highest elevation, सबसे ऊंचाई का जो स्टेडियम है वो भी यहीं पर है, स्टेडियम यहीं पर है जिसका नाम है धर्मशाला स्टेडियम। धर्मशाला स्टेडियम भी यही हिमाचल प्रदेश में। बात समझ में आ रही है कि नहीं आ रही है? ठीक है, चलिए <laughs> आगे चलते हैं। <clears throat> फरवरी 2022 में आदित्य ठाकरे ने किस स्थान पर एक व्यूइंग डेक का उद्घाटन किया जहां पर घूमने आने वाले लोग भव्य अरब सागर का निबद्ध दृश्य करेंगे? धुले है, दादर है, थाने है या सोलापुर से मंगाया डीजे है? <clears throat> गुड न्यूज, सुशील का भी नींद नहीं खुला है। तो यहां पर विभा बोले सर इसका सही उत्तर होना चाहिए दादर की तरफ जाइए। दादर बेटा यहां पर जितने लोग बोल रहे हैं बिल्कुल सही जवाब है। यहां पर अगर आप देखेंगे तो हमारे आदित्य ठाकरे ने दादर में एक नई व्यूइंग डेक का उद्घाटन किया। व्यूइंग डेक का मतलब है, हाँ, पानी में तैरने वाली एक डेक है, नाव है, जिसमें आप भव्य अरब सागर के जो दृश्य है वो देख सकते हैं। गाइस ये जो व्यूइंग डेक है ये प्रतिष्ठित बांद्रा वर्ली सी लिंक पर से दिखाई देगा। सही है, बांद्रा वर्ली सी लिंक दिखाई देगा। गाइस श्री ठाकरे ने कहा इस सुविधा का नाम डॉक्टर अंबेडकर के नाम पर रखने की प्रस्तावना की गई है। जल्द ही इनकी पत्नी और इनकी पत्नी रमाबाई अंबेडकर के नाम पर रखा जाएगा। तो ठाकरे ने यह भी बात हमको बताई कि इसका नाम जो है, इस सुविधा का नाम डॉक्टर बी आर अंबेडकर और रमाबाई अंबेडकर रखा जाएगा। अरब सागर का आपको पूरा पूरे की पूरी झांकियां जो है आगे जाकर के दिखाया जा सकता है। अभी हम कुछ दिनों पहले बांद्रा वर्ला, वर्ली सी लिंक पे गए थे, वीडियो बनाए इसका बहुत बढ़िया सा, आज अपने टेलीग्राम ग्रुप में शेयर करेंगे, है ना। बहुत बढ़िया सा समुद्र के ऊपर बना हुआ है, है ना। अभी हम गए थे पिछले सैटरडे को, जब हमारा गला खराब था ना, तो हमने क्या किया, हमने कहा कि चलो घूम के आते हैं बंबई में। तो यहाँ पर गए थे बेटा, बांद्रा से वर्ली का जो सी लिंक है यहाँ पे गए थे बेटा। इसमें जाने के लिए जानते हो टिकट कितना है, मतलब सड़क पे चला चलाने के लिए गाड़ी, इसका टिकट है पचासी रुपए।
पचासी रुपए का टोल भरना पड़ता है, समझ रहे हो कि नहीं? तो बड़ा ही यार <laughs> समझ रहे हो, खतरनाक है। तो बेटा महाराष्ट्र की अगर हम लोग बात करें तो हमारे पूरे इंडिया का दूसरा सबसे बड़ा राज्य है पॉपुलेशन के दृष्टिकोण से। गाइस यहां पर जिलों की संख्या है छत्तीस, लोकसभा की सीटें हैं अड़तालीस, राज्यसभा की सीटें हैं उन्नीस। गाइस ये हमारे एक ऐसा राज्य है जहां पर हमारे क्या है, बाई कैमरल सिस्टम है। बाई कैमरल का मतलब है यहां पर विधानसभा और विधान परिषद बेटा दोनों आपको देखने को मिलेंगी। जैसे हमारे कौन कौन से राज्य होते हैं जहां पर विधानसभा विधान परिषद है, तो बेटा ताज और कुंभ मेला दोनों उत्तर प्रदेश में लगते हैं, तो ताज कुंभ लिख लो ऐसे, ठीक है, <clears throat> ऐसे कुंभ, ताज और कुंभ, एम वहां छूट गया। तो यह तेलंगाना हो गया, ए से आंध्र प्रदेश हो गया, जे से जम्मू कश्मीर हो गया, जे एंड के हो गया, के से बेटा क्या हो गया, कर्नाटक हो गया, है ना, कर्नाटक के बाद बेटा यूपी हो गया, उत्तर प्रदेश, यहाँ पे बेटा महाराष्ट्र हो गया, एमपी नहीं महाराष्ट्र हो गया, बी से बिहार हो गया। बेटा इन राज्यों में हमारे विधान परिषद और विधानसभा दोनों होती थी, लेकिन बेटा ये दोनों राज्य अब हमारे हट रहे हैं, जम्मू कश्मीर हट गया है, आंध्र प्रदेश भी हट रहा है। तो तेलंगाना, तेलंगाना के बाद कर्नाटक, उत्तर प्रदेश, महाराष्ट्र और बिहार, यहीं पे सिर्फ बाई कैमरल सिस्टम है। चलिए आगे हम लोग देख लेते हैं। तो यहाँ पे नेशनल पार्क देखिए दोस्तों, यहाँ पर एक बहुत इंटरेस्टिंग पॉइंट है कि संजय गांधी नेशनल पार्क बेटा अगर पूछा जाएगा तो आपको टिक करना है कहां पर, बंबई महाराष्ट्र में, बंबई की कैपिटल महाराष्ट्र है। लेकिन अगर सिर्फ संजय नेशनल पार्क लिख के आ गया तो संजय नेशनल पार्क आपको टिक करके आना है कि ये हमारा किसमें, मध्य प्रदेश में है। संजय नेशनल पार्क बेटा कहां पर है, मध्य प्रदेश में है, लेकिन संजय गांधी बोरीवली मुंबई में है। उसके बाद से चंदौली नेशनल पार्क भी आपका महाराष्ट्र में है, गुंगामल नेशनल पार्क अमरावती आपका महाराष्ट्र में है, पुणे के पास में। पेंच नेशनल पार्क ये हमारा दोनों दोनों मध्य प्रदेश और महाराष्ट्र में, तो ज्यादातर हिस्सा इसका कहां पर है, महाराष्ट्र, मध्य प्रदेश में, थोड़ा सा हिस्सा हमारा महाराष्ट्र में पड़ेगा। नावेगांव पूरी तरीके से हमारा कहां पर है, हमारा पूरी तरीके से महाराष्ट्र में। तड़ोबा नेशनल पार्क भी हमारा महाराष्ट्र में। तो नावेगांव पूछे, तड़ोबा पूछे, Chandoli national park, Sanjay Gandhi national park, Gugamal national park, सब कहां टिक करके आएंगे बाबू, सब के सब हमारे महाराष्ट्र में है। कहां पे है, महाराष्ट्र में है। अरे कर लोगे अगर एग्जाम में आ गया चंदौली नेशनल पार्क कहां पे है, क्या टिक करके आएंगे? अरे बोल ही नहीं रहे हो तुम लोग, क्या टिक करके आओगे? सर महाराष्ट्र टिक करके आएंगे। चलिए आगे बढ़ते बेटा, <clears throat> आगे हमारे पास है हमारे देश के जो विदेश मंत्री हैं डॉक्टर एस जयशंकर, 10 फरवरी को कहां जा रहे हैं चाचा, कहां जा रहे हैं? हमको भी ले लेते साथ में। कनाडा, यूएस, ऑस्ट्रेलिया, फिलीपींस है, चाइना, फ्रांस है, या जापान और ब्राजील है। ठोकते चलो, कोई भी ऐसा बच्चा नहीं होना चाहिए जो ठोके नहीं, सभी को ठोकना है। <laughs> चलिए जनता ने यहाँ पे जवाब देना शुरू कर दिया है कि सर सही उत्तर होना चाहिए। ये जा रहे हैं ऑस्ट्रेलिया और ये चचा जा रहे हैं फिलीपींस। तो ऑस्ट्रेलिया और फिलीपींस में ये हमारे जा रहे हैं कौन? हमारे external affair minister S Jaishankar. ये बहुत दिनों तक ब्यूरोक्रेट्स के रूप में काम किए हुए हैं, पकड़ बहुत अच्छी है इनकी, है ना। तो ये हमारे देश के विदेश मंत्री हैं। गाइस ये राज्यसभा के मेंबर हैं, ये लोकसभा में चुनाव जीत करके नहीं आए, राज्यसभा के मेंबर हैं। गुजरात से बेटा ये कॉन्स्टिट्यूएंसी है इनकी, ये भी हमको याद रखना है। कहाँ की कॉन्स्टिट्यूएंसी है बेटा? हमारे एसएससी वाले पगला जाते हैं तो हमारे मिनिस्टर की संसदीय क्षेत्र पूछने लगते हैं। पूछेंगे निर्मला सीतारमण कहां से चुन के आई, पूछ लेंगे हमारे पीयूष गोयल जी चचा कहां से आए, हमसे पूछ लेंगे एस जयशंकर कहां के हैं, हमसे पूछ लेंगे राजनाथ कौन से शहर से चुन के आए। तो बेटा याद रखना है हमको सारी की सारी चीजें राज्यसभा स्टेट से बेटा चुन के आते हैं, ये राजस्थान से, सॉरी गुजरात से चुन के आए हैं, ठीक है ना। सब चीजें मैं आपको बताता हूं, ध्यान से सुनना है आप लोगों को। गाइज ये कहां पर जा रहे हैं चचा? ये हमारे जो है अपनी चौथी क्वाड विदेशी मंत्रियों की यात्रा पर कहां कहां जाने वाले हैं? ऑस्ट्रेलिया, जापान और संयुक्त राज्य अमेरिका के, के साथ मिलकर के ऑस्ट्रेलिया में बैठक करेंगे और फिलीपींस भी जाएंगे। तो ऑस्ट्रेलिया और फिलीपींस जा रहे हैं। गाइज ये ऑस्ट्रेलिया का नक्शा है। गाइज अगर आप देखेंगे तो ऑस्ट्रेलिया पूरे हमारे पूरे जितने भी महाद्वीप है सबसे छोटा है। अब इसका नाम ओशियाना भी रख दिया गया है। कई सारे छोटे छोटे राज्य जैसे टुंगा हो गया, जैसे कि हमारे बोल सकते हैं फिजी हो गया, वो भी इसी का हिस्सा आ जाता है। तो ये ऑस्ट्रेलिया है, है ना। यहां पर आपको तनानी डिजर्ट देखने को मिलेगा। मैंने एक बार अपने क्वेश्चन में पूछा था तनानी डिजर्ट यहां पर देखने को मिलेगा। ग्रेट सैंडी डिजर्ट ये भी मरुस्थल यहां पर है। गिब्बन का डिजर्ट भी यहीं पर है। ग्रेट विक्टोरिया डिजर्ट भी यहां पे। गाइस यहां की दो रिवर का नाम बड़ा ही ज्यादा इंटरेस्टिंग है, एक का नाम है मरे और एक का नाम है डार्लिंग। क्या नाम बेटा? मरे और डार्लिंग यहां के रिवर का नाम है, समझ रहे हो कि नहीं। दूसरा बेटा यहां पर प्रवाल की सबसे बड़ी भित्ति है जो चंद्रमा से दिखाई देती है, जिसका नाम है ग्रेट वारियर रीफ। क्या नाम है? Great barrier reef. कहां पर बेटा है? तो बेटा ये पूर्वी तट है, पूर्वी तट है यहाँ पे, ईस्टर्न कोस्ट, ईस्टर्न कोस्ट मतलब पूर्वी तट पर ऑस्ट्रेलिया की। और यहीं पर यहां पर सबसे बड़ी माउंटेन रेंज भी ऑस्ट्रेलिया की है, जिसका नाम है ग्रेट डिवाइडिंग रेंज। कहां पर बेटा पड़ेगी? ये आपके पूर्वी तट पर पड़ेगी बेटा। ये एरिया को हम लोग क्वींसलैंड के नाम से जानते हैं। किस नाम से? क्वींसलैंड के नाम से ठोकते हैं, समझ लो कि नहीं। किस नाम जानते हैं? क्वींसलैंड के नाम से इस जगह को जानते हैं। तो इसी से लगा हुआ है। यह भी क्वेश्चन पूछा गया था कि ग्रेट बैरियर रीफ जो है कि कौन से एरिया में, कौन से प्रोविनेंस में आते हैं ऑस्ट्रेलिया के, तो क्वींसलैंड में ठोक देना है, समझ रहे हो कि नहीं। गाइस अगर हम लोग बात करें तो ऑस्ट्रेलिया जो है इसकी खोज किसने की थी बाबू? तो इसकी खोज की थी हमारे कैप्टन कुक ने। किसने की थी चाचा? कैप्टन कुक ने इसकी खोज की थी, समझ रहे हो कि नहीं। एलिस्टर कुक नहीं बेटा, कैप्टन कुक ने। बेटा यहां पर हमारा तस्मानिया आइलैंड है। क्या आइलैंड है बेटा? तस्मानिया आइलैंड है। <laughs> तस्मानिया आइलैंड बेटा इसको जो है तस्मानिया के नाम पर, जो इसके नेविगेटर थे इनको रास्ता दिखा करके लाए थे, उन्हीं के नाम पर इसका नाम रखा गया है। ऑस्ट्रेलिया को तस्मानिया आइलैंड से अलग कौन करता है? बास स्टेट करता है। कौन करता है? ठोको बेटा यहाँ पे, बास स्टेट ऑस्ट्रेलिया को तस्मानिया आइलैंड से अलग करता है। ठोक दोगे एग्जाम में।
अरे एग्जाम में ठोक के आ जाओगे कि नहीं करके आ पाओगे कि सर ये हमारा कहां कहां पे आया था, मरे डार्लिंग किसकी होती है, बताइए भैया। <coughs> हाँ बेटा सुनामी आई थी, खुशहाल एकदम सही बोला है, खुशहाल एकदम सही बोला है, सुनामी आई थी। <coughs> चलो बहुत बढ़िया, चलिए आगे की तरफ बढ़ते, अगला क्वेश्चन ठोक लेते। तो यहाँ की बेटा कैपिटल क्या है? कैनबरा यहाँ की कैपिटल है। ऑस्ट्रेलियन डॉलर यहाँ की करेंसी है। यहाँ की जो हमारा राष्ट्रीय खेल है वो रग्बी, जिसको हम लोग रूसल फुटबॉल बोलते हैं, रग्बी है। फिलीपींस की बात करें बेटा, यहाँ की कैपिटल मनीला है और यहाँ की जो करेंसी है वो है पेसो। हमारे रहो क्यों पेसो पेसो करती है, क्यों पेसो पे तू मरती है। बेटा आज कौन सा डे है? अरे यार तुम लोग बताया ही नहीं आज तुम लोग डे कौन सा है। कल तुम लोग बड़ा बोल रहे थे sir happy chocolate day, happy chocolate day, आज कौन सा डे है रे? है नंदनी, कौन सा डे है तुमको पता है कि नहीं? <coughs> चलिए तो यहां पर जनता बोले सर हमको क्या पता, कहां हमें इन चक्करों में फंसा रहे हो, ये सब छोड़ो, ये सब तो बेकार के लोगों का काम है, क्यों? चलिए तो आगे बढ़ते, आगे हमारे पास आता है <coughs> इनमें से कौन सी बेस्ट डॉक्यूमेंट्री में नॉमिनेट होने वाली हमारे देश की पहली डॉक्यूमेंट्री फिल्म है? पहली डॉक्यूमेंट्री जो कि एकेडमी अवार्ड्स में नॉमिनेट की गई है और हमारे एग्जाम के लिए हो जाती है इंपॉर्टेंट। टेडी डे है रे, वो भालू जो बनाते हैं, बड़ा सा भालू जो होता है, हमारी बेटी के पास भी है, है ना, वही टेडी बियर होता है ना, टेडी बियर। तो क्या करते हैं उसको टेडी बियर देना पड़ता है, ये है ला टेडी बियर है। चलिए आपको बताना है, चलिए ये याद कर लेते, छोड़ो भैया टेडी वेडी। बेस्ट डॉक्यूमेंट्री फीचर फिल्म जिसको एकेडमी अवार्ड्स के लिए नामित किया गया है, <clears throat> राइटिंग विथ फायर। यहां जनता बोले सर राइटिंग विथ फायर ठोकिए ना, राइटिंग विथ फायर बहुत इंपॉर्टेंट हो जाती है, मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो तुम्हारे एग्जाम में ठोका जाएगा, मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो मैं एग्जाम में ठोका जाएगा। यहां पर देखिए राइटिंग विथ फायर, तो भैया ये डॉक्यूमेंट्री हमने देखी नहीं है लेकिन इसके बारे में बात जरूर कर लेते। इतने सारे अवार्ड ये ऑलरेडी जीत चुकी है और अब ये एकेडमी अवार्ड्स में गई हुई है, नामित हुई है बेस्ट डॉक्यूमेंट्री कैटेगरी में। तो गाइस सबसे पहले तो हम इसके ऊपर बात करते हैं, इसके हमारे डायरेक्टर कौन है जो इतना बढ़िया काम किए, तो सुस्मित घोष एंड रिंटू थॉमस। कौन है बेटा? सुस्मित घोष एंड रिंटू थॉमस इसके क्या है हमारे, बिल्कुल आप लोग याद रखिएगा, ये हमारे बिल्कुल निर्देशक है इसके। ये कहानी जो है दलित महिलाओं के ऊपर नेतृत्व करने वाली एक समाचार पत्र खबर लहरिया के चलाने के पीछे की है, इसीलिए इसका नाम लिखा गया राइटिंग इन फायर, क्योंकि सच लिखने वालों को, सच बताने वालों के लिए बहुत कठिन होती है राह, बहुत कठिन होती है। अच्छाई की राह पर अगर निकलोगे ना तो बड़ा पेन होगा। सुबह उठ करके current affairs पढ़ना है, राइटिंग विथ फायर को याद करना है तो बड़ा कठिन लगता है, अरे यार कौन उठे। हमें भी, मैं अपने दिल की बात बता रहा हूँ, सुबह सुबह उठना ऐसा लगता है यार भाई साहब बड़ी नींद आ रही है। <laughs> साढ़े चार बजे जब हम उठते हैं तो ऐसा लगता है कि एकदम और एक आधा घंटा सो ले, लेकिन फिर याद आता है अरे यार 430 बच्चे मेरा इंतजार करते रहेंगे, यार मैं उनको ऐसे धोखा दे सकता हूं। ऐसे रजाई को उठा के फेंकता हूं और तुरंत जाकर के जो अपने नित्य कर्म करने के बाद सीधे जो है वो जोश के साथ सीना चौड़ा करके आ जाता हूं। गाइस वही जोश मुझे आप में दिखाई देता है। ये ये कोई जोश कहीं से मुझको मिलता नहीं है कि मेरे को जो है वो जादू आता है और जोश देता नहीं। ये जोश जो है ना ये आप लोगों से मिलता है, है ना, कयूम से मिलता है, फर्जना से मिलता है, कैलाश से मिलता है, बहुत दिनों के बाद दिखाई दे रहा है, है ना, पंकज से मिलता है। तो ये सारे लोग जो है ना जोश के एकदम भंडार हैं, जो साढ़े चार सौ लोग यहां पर दिखाई देते हैं, जिसकी वजह से मन करता है चलो यार छोड़ो दुनिया की बातें। चलिए तो गाइज यहां पर हम लोग बात कर लेते हैं थॉमस और घोष की best production film Black Tickets film के तहत जो है वो सनडांस फिल्म फेस्टिवल में भी प्रीमियर हुआ था, है ना। तो गाइज ये फिल्म हमें लगता है कि तहलका मचाने वाली है, राइटिंग विथ फायर। अगला क्वेश्चन बना लेते हैं। अगला क्वेश्चन है, इनमें से किस देश ने द्वीप की पैट्रियाट वायु डिफेंस प्रणाली को बढ़ावा देने के लिए 100 मिलियन ताइवान को दिए? ताइवान को कितना बेटा? 100 मिलियन डॉलर दिए। भाई साहब नाम क्या उस देश का? रसिया है, कनाडा है, यूके है या यूएस है? क्या होना चाहिए जनता? जल्दी से जितनी भी जनता ठोकते चलेगी। यहां पर जो लोगों को वीडियो पसंद आ रहा है, जो लोग यहां पर सुबह उठ करके जिनकी नींद खुल गई है, लाइक नहीं किया तो बेटा एक बार लाइक कर देंगे। जैसे कि जमदर बोल रहे हैं, जमदर की सर लाइक करो यारो, बिल्कुल कंजूसी कैसी यहां पर। और गाइज आप लोग यहां पर कुछ तीस चालीस बच्चे कम है 500 होने में। तो गाइज यार 500 का आंकड़ा जब टच करते ना मजा आ जाता उस दिन एकदम, समझ रहे हो? तुम लोगों ने देखा तो धमाका हो गया था एकदम टेलीग्राम वाले ग्रुप में। तो यार कोशिश करते हैं सभी लोग एक साथ मिलकर के, और जो नए बच्चे ना वही इसको लेकर के जा सकते हैं आगे। तो जितने लोग यहां पर अमेरिका बोले हैं बिल्कुल सही जवाब है। ताइवान को यहां पर मदद दे करके यहां पर उसके डिफेंस सिस्टम जो पैट्रियट डिफेंस मिसाइल है उसको बूस्ट कर रहा है हमारा यूएस। तो गाइस देखिए सबसे पहले अमेरिका के ऊपर बात करेंगे, फिर उस न्यूज के ऊपर हम लोग चलते हैं। तो गाइस ये हमारा नॉर्थ अमेरिका है, नॉर्थ अमेरिका का द्वीप है। यहां पर हमारा ये यूएसए है, यूनाइटेड स्टेट ऑफ अमेरिका। कहा जाता है कि विश्व की सबसे बड़ी शक्ति है। ये विश्व की सब, सबसे बड़ी शक्ति इसलिए है क्योंकि इसके पास नेचुरल रिसोर्सेज सबसे ज्यादा है। सबसे ज्यादा नेचुरल रिसोर्स का भंडार हमारे यूएस के पास है। गाइस ये सबसे बड़ी बाउंड्री शेयर करता है किसके साथ? ये सबसे बड़ी बाउंड्री शेयर करता है कनाडा के साथ। कनाडा और यूएसए पूरे वर्ल्ड में सबसे लंबी बाउंड्री शेयर करते हैं और बहुत प्यार से रहते हैं। भाई अगर हमारा पड़ोसी अच्छा होगा ना तो ऑब्वियस सी बात है बड़ा मजा आएगा, है ना। जब भी आप अपने पड़ोसी अगर अच्छे होते हैं और आपको कहीं जाना पड़ता है, आपके पापा का ट्रांसफर हो गया या आपको पढ़ने के लिए जाना पड़ता है तो बड़ा बुरा लगता है। अब बोलोगे सर पड़ोसी की पड़ोसन है, क्यों वीरेंद्र? पड़ोसी की पड़ोसन, अबे पड़ोसी की बात कर रहे हैं, पड़ोसन तो अलग की चीज हो गई, वो तुम लोग फिर अलग उसमें जा रहे हो। तो गाइस कनाडा और यूएस जो है ये सबसे लंबी बाउंड्री शेयर करते हैं और ये लगभग 8000 कुछ 8034 किलोमीटर की बाउंड्री है जो ये आपस में शेयर कर रहे हैं।
गाइस अगर हम लोग देखेंगे तो यहां पर रॉकी माउंटेन है जो कि हमारे नॉर्थ अमेरिका का एक सबसे बड़ा पर्वत श्रृंखला है। यहीं पे अलास्का की रेंज है, यहीं पर हमारा जो है कैलिफोर्निया आपको दिखाई देगा। तो ये रॉकी माउंटेन है और यहीं से हमारी एक हवा चलती है जिसका नाम है चिनूक हवा। क्या है? चिनूक जो है यहीं की एक हवा का नाम है जो कि हमको याद रखना है। अब गाइस भैया पैसा बहुत है, नेचुरल रिसोर्सेज भी बहुत है, नेचुरल गैस भी बहुत है, तो इसने क्या किया, बोला कि भैया पैट्रियट जो एयर डिफेंस सिस्टम है इसमें आप बनाइए और अपनी जो बोल सकते हैं कि डिफेंस सिस्टम है उसको मजबूत बनाइए। और गाइस इसका पड़ोसी देश जानते हो ताइवान का कौन है जिसको आंखें दिखाता है ताइवान? चाइना। और भाई साहब चाइना जिसका जिसका पड़ोसी देश है सबसे ज्यादा 11 देशों के साथ बाउंड्री शेयर कर रहा है चाइना, वो वो उससे परेशान है, सारे के सारे परेशान है भैया, समझ रहे हो। और सब जो है कहीं ना कहीं अपने आप को मजबूत कर रहे हैं कि एक दिन आएगा जब 11, चाइना सोचता है कि मैं पावरफुल हूं, मेरे पास सबसे ज्यादा जो है वो एक ग्रोइंग इकोनॉमी हूं, टेक्नोलॉजी बहुत अच्छी है, लेकिन भाई साहब 11 के 11 जिस दिन सनक गए, अरे यार ये एकदम परेशान कर दिया है, समझ रहे हो। जैसे तुम लोगों ने देखा होगा कि कभी कोई चोर पकड़ा जाता है और पब्लिक उसके ऊपर टूट पड़ती है, भाई साहब मार मार के जो सुझा देती है, वही हाल इसके साथ ना हो जाए। तो गाइज इसीलिए ये अपने डिफेंस सिस्टम को आगे बढ़ा रहा है। ये द्वीप की पैट्रियट जो हमारी डिफेंस प्रणाली है उसके लिए अमेरिका ने इसको 100 मिलियन डॉलर की सुरक्षा दी है। इंडिया आगे बढ़ ही रहा है, बाकी के कंट्रीज भी कह रहे हैं बेटा थूरेंगे तुमको एक दिन, समझ रहे हो कि नहीं। तो अमेरिका के बारे में हम लोगों ने बात करी ली है, है ना। <laughs> ताइपे ताइवान की कैपिटल है, ताइपे जो है ताइवान की कैपिटल है, ठीक है। और हम लोगों ने यहां पर बहुत सारी बातें की हैं, है ना, अमेरिका के बारे में। कैपिटल सभी को पता है, वॉशिंगटन डीसी। आगे चलते अगला क्वेश्चन में आते हैं। इनमें से 8 फरवरी 2022 को कृषि सचिव के रूप में किसको अपॉइंट किया? आप लोगों ने देखा कि एसएससी के अभी आगे आएंगे, एसएससी के और एग्रीकल्चर सेक्रेटरी कल दो नए अपॉइंटमेंट आए हैं। जरा बताइए वो कौन है जो हमारे बने हुए। भाई 500 जो है वो आज लगता हुआ दिख रहा है। आप लोगों का अगर सपोर्ट रहेगा नए बच्चे जितने, तो आज 500 का आंकड़ा टच होगा। एग्रीकल्चर सेक्रेटरी कौन बने? मनोज आहूजा है, रविंद्र सोनी है, राम प्रकाश है या आनंद पांडे? ठोकते चलते गाइस, सभी लोग सभी लोग ठोकते चलते हैं गाइस। और वीडियो अगर जो लोग नए हैं वीडियो को लाइक नहीं किया प्लीज लाइक कर दीजिए और थोड़ा टिक करके बैटिंग करते हैं ताकि 500 का जो सेंचुरी, हाफ सेंचुरी उसको टच करे। यहां पे अंत बोले सर एग्रीकल्चर सेक्रेटरी जो हमारे appointment for the cabinet ministry की जो हमारी अपॉइंट करती है, उसने ये डिसीजन लिया कि मनोज आहूजा जी को बनाइए क्या कैबिनेट सेक्रेटरी। तो गाइस ये देखिए काफी चर्चित नाम है मनोज आहूजा जी। तो एग्रीकल्चर मिनिस्टर कौन है? तो एग्रीकल्चर मिनिस्टर है हमारे सभी को पता है नरेंद्र सिंह तोमर जी। एनटी का मतलब है नरेंद्र तोमर जी एग्रीकल्चर मिनिस्टर है और उनके सचिव बनाए गए मनोज आहूजा जी को। ठोकते चलते आगे अगला क्वेश्चन में आते हैं। इनमें से 8 फरवरी को हमारे अपॉइंटमेंट किए गए एसएससी के चेयरमैन के रूप में। भैया एसएससी की जो दिशा और दशा है उसको बदलने के लिए कौन नए चेयरमैन बने? एस किशोर है, आनंद पांडे, अतुल सिंह है या कृपा शंकर पांडे है? क्या होना चाहिए गाइस जल्दी से। सपना एमबीएस चंद्र देवगन। भाई यार जितने लोग नए लोग हैं प्लीज यार टिके रहो, आपको टिक करके बैटिंग करनी है, है ना। वो जो 50 लोग हैं अगर वो टिक करके बैटिंग कर लिए तो जरूर 500 का आंकड़ा टच हो जाएगा। <clears throat> तो यहां पे जनता बोली है सर सही जवाब होना चाहिए यहां पर एस किशोर। एस किशोर जितने लोग बोले हैं उनका किशोर बिल्कुल सही जगह पे जा रहा है। <laughs> किशोर का मतलब समझ रहे हो ना, तो S Kishore is right answer. देखिए काफी मतलब जिम्मेदारी इनको दी गई है। एसएससी वैसे भी बदनाम हो गया है, है ना, लेकिन अभी इस कैलेंडर बिल्कुल प्रॉपर चल रहा है इस साल। मतलब जब एग्जाम बोला है बेटा तब नोटिफिकेशन आ रहा है और तब एग्जाम हो रहा है। अब तुम्हारे ऊपर मैटर करता है कि तुम क्या करने वाले हो। और गवर्नमेंट ने अपने चेयरमैन को भी बदल दिया है। चलिए एस किशोर के बारे में जानते हैं कि ये एसएससी में क्या करने वाले हैं। गाइस सबसे पहले एस किशोर के बारे में अगर हम बात करें तो ये प्रेजेंटली करंट में special secretary department of commerce and ministry of commerce industry के ये स्पेशल सेक्रेटरी डिपार्टमेंट में थे। और ये 1989 के पश्चिम बंगाल कैडर के आईएएस थे। मतलब बंगाल में अगर काम किया हुआ है, ऑब्वियस सी बात है अच्छा खासा एक्सपीरियंस लेकर के आए हुए हैं। और ऑलरेडी ये विशेष सेक्रेटरी के तौर पे काम कर रहे थे वाणिज्य विभाग में। अब इनको मौका दिया गया कि भैया एसएससी के जो ड्रॉबैक्स हैं, जो उसकी कमियां हैं, उसको दूर करिए। तो यहां पर एस किशोर जो है कर्मचारी चयन आयोग के अध्यक्ष के रूप में चुन लिए गए। तो एक ये बहुत इंपॉर्टेंट इनको कार्यभार दिया गया है। लाखों बच्चों गाइस अगर हम देखेंगे SSC CGL और सीएचएसएल में लगभग 30 लाख लोग फॉर्म अप्लाई कर चुके हैं। गाइस 30 लाख लोग, क्यों? क्योंकि भाई यहां पर हमको पता है कि सौ रुपए का फॉर्म होता है और हमारे लड़कियों का और अदर कैटेगरी के लोगों का होता ही नहीं है। तो भाई फॉर्म भर दिया, लेकिन सिलेक्शन उन्हीं का होगा जो कि सही दिशा में आगे बढ़ेंगे। 30 लाख लोगों को बीट करना है कुछ हजार वैकेंसीज के लिए। गाइस डर गए क्या? डर गए? 30 लाख लोगों से डर गए क्या? डरना नहीं है बेटा, क्योंकि डर के आगे जीत है। और एस किशोर जो है वो हो सकता है हम सभी लोगों के लिए क्या हो, लकी हो, और जो गोल्डन बोर्ड हमारा है ना वो भर जाए तुम्हारे नामों से। चलिए आगे की तरफ बढ़ते हैं <laughs> यहाँ पे। तो गाइस यहां पर सबसे पहले हम लोगों को बात करते हैं कि हमारे इंडिगो के नए चेयरमैन कौन बनाए गए थे? भाटिया साहब। इंडिगो मतलब जो एयरलाइंस कंपनी है, अभी आप लोगों को बताया था। एनसीईआरटी के नए चेयरमैन कौन बनाए गए थे? एनसीईआरटी के हमारे सकलानी साहब, दिनेश प्रसाद सकलानी, जो कि अभी मैंने आप लोगों को कुछ दिनों पहले बताया था। अगला क्वेश्चन यहां पर है, National Centre for Scientific Research in France, जो लॉरेंस यूनिवर्सिटी है, कौन सी लॉरेंस यूनिवर्सिटी है, उसने भारत की कौन सी यूनिवर्सिटी के साथ जो है वो कोलैबोरेट किया? किसने? फिर से क्वेश्चन को सुनिएगा, National Centre for Scientific Research France, Lorraine University ने भारत की किस यूनिवर्सिटी के साथ समझौता किया है? महात्मा गांधी है, दिल्ली है, मुंबई है या जयपुर है? जल्दी से फटाफट से ठोकते चलेंगे, जल्दी से मनीषा, किसी को भी रुकना नहीं है, मैं रुकने नहीं दूंगा, है ना। वो कौन सा डायलॉग है? झुकेगा नहीं, झुकेगा नहीं, रुकेगा नहीं। मेरा डायलॉग है रुकेगा नहीं, रुकना नहीं है भाई, पढ़ते रहना है भाई। पूरा सुबह छह बजे उठ जा रहा हूं, सात बजे तक current affairs, मैथ खींचो, इंग्लिश को खींचो, है ना, सारे के सारे वोकैब्स सिनो इंटो याद करके जाओ। भैया इंग्लिश नहीं आती कोई दिक्कत नहीं, रट्टा मार लेंगे रे, निकलेगा एसएससी का एग्जाम। याद रखना पॉजिटिव अप्रोच, तुम्हारे को सिर्फ एक सीट लेनी है, तीस लाख लोगों पे निगाहें नहीं रखना है, एक सीट के ऊपर। और पहले प्री के ऊपर जो है वो अपना डाका डालते हैं। किसके ऊपर डालते हैं? प्री के ऊपर।
तो यहां पर जनता बोले इसका सही उत्तर होना चाहिए महात्मा गांधी जो हमारी यूनिवर्सिटी है कोट्टायम में, ये आप यहां पर देख सकते हैं कोट्टायम में इसकी शुरुआत की गई है। तो महात्मा गांधी विश्वविद्यालय कोट्टायम फ्रांस में राष्ट्रीय वैज्ञानिक अनुसंधान केंद्र के तहत लॉरेन विश्वविद्यालय के साथ समझौता कर रहा है, ठीक है ना। इसके लिए पांच साल का जो है ये परिशोध पर फर्म है, इसके लिए फ्रांसीसी फर्म पचहत्तर हजार यूरो का फंड दे रही है, पचहत्तर हजार यूरो का फंड दे रही है, है ना। महात्मा गांधी यूनिवर्सिटी कहां पर है? कोट्टायम में है। किसके साथ हमारे कोलैबोरेट कर रही है? लॉरेन यूनिवर्सिटी, जो कहां पर है? जो कि हमारी बिल्कुल आप लोग सही समझ रहे हैं फ्रांस में। चलिए कितना पैसा दे रही है? पचहत्तर हजार यूरो का। आगे बढ़ते <coughs> देखिए गाइज, ये हमारे यूरोपियन देश, यूरोपियन देश है। सबसे पहले फ्रांस, आपको फिनलैंड यहां पर दिखाई दे रहा है, फ्रांस यहां पे दिखाई दे रहा है। चलो आप लोगों के लिए क्वेश्चन है, ये हमारा यूके है, यूके का मतलब है ग्रेट ब्रिटेन, ठीक है। यहां पर हमारा कौन सा ऐसा वाटर स्टेट है जो फ्रांस और हमारे यूके को अलग करता है? ये यूके है और ये फ्रांस है। ये कौन सा वाटर स्टेट है रे ए बाबू, कौन सा वाटर स्टेट है जिसको आरती साहा ने महिला होकर के पार किया था और पुरुषों में मिहिर सेन ने पार किया? ये वाटर स्टेट का नाम बताइए, देखिए कौन बताने वाला है। तो यहां पे जनता बोली है सर ये वाटर स्टेट जो है इसका नाम है, है डोवर वाटर स्टेट। वाह बेटा वाह, वाह चीते। इंग्लिश चैनल पाठक साहब बोल रहे थे बेटा ये इंग्लिश चैनल है, क्या ये इंग्लिश चैनल है ये, ठीक है। अच्छा गाइज ये देखिए स्पेन दिख रहा है, स्पेन दिख रहा है ना, स्पेन बाबू यहां पर अफ्रीका है, यहां पे अफ्रीका है, अफ्रीका कॉन्टिनेंट है नीचे की तरफ। यहां पे मोरक्को है, क्या बेटा मोरक्को। यहां पे कौन सा वाटर स्टेट है रे ठाकुर, यहां पे कौन सा वाटर स्टेट है जो स्पेन को हमारे अफ्रीका से अलग करता है? ठोको जल्दी से, यही क्वेश्चन तो आने वाले हैं। ये कौन सा वाटर स्टेट है जो स्पेन को अफ्रीका से अलग करता है? ठोकते चलते जल्दी से। <clears throat> तो यहां पर जनता बोली है सर ये स्पेन को हमारे मोरक्को से या यूरोप को अफ्रीका से जो हमारा अलग करता है, ये हमारा कौन सा है? ये वाटर स्टेट का नाम है जिब्राल्टर जल संधि। क्या नाम बेटा? जिब्राल्टर। जिब्राल्टर की जल संधि जो है स्पेन को अफ्रीका से अलग करती है। अरे ठोक दोगे कि नहीं ठोकोगे भाई? कोई बोली नहीं रहा सर हम ठोक देंगे कि नहीं ठोक पाएंगे। जिब्राल्टर कहां पर है, कर लोगे? जिब्राल्टर, कुंदन एकदम सही बोल रहा है, सही है, ठोक रहा है सब लोग। चलिए आगे तो चलते अगला क्वेश्चन बेटा, ये हमें कैपिटल लर्न होनी चाहिए। डेनमार्क पूछ ले, स्वीडन पूछ ले, फिनलैंड पूछ ले, पोलैंड पूछ ले, सब लर्न होनी चाहिए। अगला चलते हैं, केरल के साहित्य अकेडमी पुरस्कार विजेता डॉक्टर एम गंगाधरन का फरवरी 2022 में निधन हो गया। वो क्या थे? इतिहासकार थे, कवि थे, उपन्यासकार थे, कथा लेखक थे। ठोको जल्दी से बेटा, 20 बच्चों की कमी है, एक बार टिक करके बैटिंग करनी है। 20 बच्चे नहीं है, 15 बच्चे बचे हुए हैं, तो हम लोग 500 का हाफ सेंचुरी ठोक देंगे, हाफ सेंचुरी। <coughs> यहां भी जनता बोली है कि सर केरल के जो साहित्य अकेडमी पुरस्कार के विजेता जिनका नाम एन गंगाधरन है, जिनका कल निधन हुआ है, बेटा वो क्या थे? तो अब सर बोलोगे सर इतिहास, पोएट और नॉवलिस्ट, इनमें चुनने में बड़ी दिक्कत होगी। हेडलाइंस में तो आप सब बताए थे, लेकिन किसी एक को चुनना होगा तो वो एक इतिहासकार थे। तो केरल साहित्य पुरस्कार विजेता डॉक्टर एम गंगाधरन का निधन हुआ है। ये हमारे देखिए कितना मुस्कुराता हुआ चेहरा है, है ना। ऐसे जो प्रतिभा के धनी होते हैं मुस्कुराते रहते हैं यार, उदास नहीं रहते हैं। ऐसे नहीं, कैसा चेहरा, ऐसा चेहरा होना चाहिए। तो गाइस 89 की उम्र में ये हमको छोड़ करके गए हैं। ये साहित्य, केंद्र साहित्य अकेडमी अवार्ड इन्होंने जीता हुआ है, केरल साहित्य अकेडमी अवार्ड जीता हुआ है। और गाइस याद रखिएगा इन्होंने मालाबार विद्रोह जो हुआ था उससे भी संबंधित अध्ययन किया हुआ है। मालाबार का विद्रोह जो था उसके ऊपर इनका बहुत बढ़िया पकड़ थी। तो ये क्या है, ये एक हमारे इतिहासकार है, इतिहास से संबंधित बातों को लिखा हुआ है। केरल के इतिहास को इन्होंने जनता तक पहुंचाया है। नाम है डॉक्टर एम गंगाधरन, ठीक है। तो गाइस अभी कुछ लोग हमको छोड़कर गए, जल्दी से एक बार क्विक रिवीजन करते। आर नागास्वामी एनवायरमेंटोलॉजिस्ट है, पूरा हमारे जो है सॉरी आर्कियोलॉजिस्ट है, इतिहासकार है। सिंधु ताई सपकाल ये क्या है, तो ये हमारे सोशल वर्कर है। गाइस यहाँ पे आ जाते डी क्लार्क, ये दक्षिण अफ्रीका के पूर्व राष्ट्रपति हैं, पूछा जाने वाला मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। हमारे कौन, एफ डब्ल्यू डी क्लार्क कौन है, तो ये दक्षिण अफ्रीका के पूर्व राष्ट्रपति हैं जिनका निधन हुआ अभी हाल में। पद्म विभूषण बाला साहेब पुंदेर, ये कौन है, इतिहासकार, लेखक और रंगमंच कलाकार है, ठीक है, बाला साहब पुंदेर। एनी राइस कौन है, तो ये अमेरिका एक गौथिक फिल्म लेखक है। और उसके बाद से अगर आप आ रहा है आ, मि, आ, मिलेना सेलवानी, ये फ्रांस की रहने वाली कथकली डांसर है। तो भाई सारे के सारे हो जाते हैं मोस्ट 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 इंपॉर्टेंट। ये आपको पीडीएफ में मिल जाएगा, लिंक मैं अपने टेलीग्राम का दूंगा आपको। चले गाइस यहां पे क्वेश्चन आता है वो कौन सा ऐसा राज्य है जिसने कानून बनाया है धर्मांतरण निषेध कानून। धर्मांतरण निषेध कानून का मतलब है कि अगर किसी ने भी अपने धर्म को चेंज किया तो उसके खिलाफ ये कानून काम करेगा। तो गाइस ये हरियाणा राज्य है, पंजाब है, राजस्थान है, झारखंड है। और गाइस जब भी ऐसा कानून बनता है एग्जाम में जरूर पूछा जाता है। पूछे बताइए क्या होना चाहिए। <laughs> जनता बेटा 500 के मुहाने पे खड़े, क्या आप लोग यहाँ पे हाफ सेंचुरी बनाने में हमारी मदद नहीं करेंगे? जल्दी से यहां पे बताएंगे सभी बच्चे, क्या हाफ सेंचुरी नहीं बनेगी? फटाफट से ठोकेंगे। <clears throat> जनता बोले सर एकदम कंधे से कंधा मिला के रखेंगे। और नए बच्चे जितने प्लीज आप ही लोगों के हाथ में हाफ सेंचुरी मारना। तो हरियाणा जितने लोग बोल रहे हैं यहां पर उनका जवाब बिल्कुल सही है। हरियाणा ने जो है वो ये डिसीजन लिया है 8 फरवरी को कि अगर किसी ने भी धर्म धर्मांतरण किया तो उसके खिलाफ ये कानून काम करेगा, और यह पहला है। तो ये धर्मांतरण जो हमारे बलपूर्वक अनुचित प्रभाव से या जबरदस्ती प्रलोभन देकर के या शादी करके धर्म परिवर्तन कराएंगे उनके लिए काम करेगा। जो स्वेच्छा से धर्म परिवर्तन कराने लगे वो तो हमारे फंडामेंटल राइट है। आर्टिकल नंबर जो हमारा कौन सा है जो हमारे रिलीजियस फ्रीडम के बारे में बताता है, तो याद रखिएगा 25 से लेकर के 28 तक में ये बताया गया कि हमारा जो देश है वो धर्मनिरपेक्ष है। आप किसी भी धर्म को मानने में, किसी भी धर्म को अपनाने में और किसी भी धर्म को फैलाने में स्वतंत्र है। लेकिन अगर आपको इन गलत तरीकों से प्रलोभन देकर के, लालच देकर के, शादी करके, बलपूर्वक आपका धर्म कोई परिवर्तन कराता है तो आप उसके खिलाफ यहां पे कार्रवाई कर सकते हैं, ठीक है ना। <coughs> चलिए यहां पर अंकित 500 को हम बोलते हैं। तो गाइज ये हरियाणा है। अब गाइज एक क्वेश्चन पूछा गया था, पंजाब हरियाणा से कब अलग हुआ था? पंजाब जो है ये हरियाणा से कब अलग हुआ था? दोनों पहले भाई भाई थे, दोनों जो है एक ही बाप की दो संतानें थी, लेकिन क्या हुआ, पंजाब और हरियाणा को अलग कर दिया गया, दोनों अलग हो गए। अब इनका जो एस्टेब्लिशमेंट डेट है दोनों का वो है एक नवंबर को। <coughs> एक नवंबर उन्नीस सौ छियासठ को इन दोनों को अलग कर दिया गया, लेकिन दोनों की राजधानी बच्चों एक ही है। और राजधानी का नाम क्या है? तो राजधानी का नाम है चंडीगढ़, जो कि नेहरू जी की प्लानिंग के अकॉर्डिंग बना था 1953 में। ली कॉर्बूसियर ने <coughs> ली ली कॉर्बूसियर ने इसको बनाया हुआ है। ये इनके आर्किटेक्ट का नाम है ली कॉर्बूसियर, ये भी एग्जाम में पूछा सकता है। कब बेटा बनाया था? 1953 में। अब ये किसकी कैपिटल है? पंजाब और हरियाणा, दो भाई हैं लेकिन इनकी कैपिटल क्या है? सेम है। समझ रहे हो कि नहीं बेटा? दो बच्चों की कमी है, टिक कर बैटिंग करेंगे हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, कौन सा ऐसा राज्य है जिसने पूरे राज्य को जोड़ करके नेशनल सिंगल विंडो सिस्टम बना दिया? बेटा हो गया 500। एक बार स्क्रीनशॉट ले लेते भाई। <laughs> तुम लोगों ने फिर से आज इतिहास रच दिया है, अब ये इतिहास की आदत डाल लेनी चाहिए आप लोगों को। यहां जनता बोलिए सर सही जवाब होना चाहिए जम्मू एंड कश्मीर। तो नेशनल विंडो सिस्टम के तहत हमारा जो पहला राज्य शामिल हुआ है वो है जम्मू एंड कश्मीर। तो जम्मू कश्मीर के ऊपर बात करते पहले क्या था? <coughs> तो मनोज सिन्हा साहब ने 8 फरवरी को एनएसडब्ल्यूएस के साथ एकीकृत करके हमारा नेशनल विंडो क्लियरेंस सिस्टम को चालू किया है, <coughs> जिसमें हमारे इंडियन इंडस्ट्रियल लैंड बैंक के साथ जुड़ा हुआ है। जम्मू कश्मीर के 45 औद्योगिक पार्क इसकी मेजबानी करेंगे, जिससे कि यहां पर बिजनेस करना आसान हो जाएगा। बिजनेस करना क्या हो जाएगा? आसान हो जाएगा। तो सभी जितने भी हमारे बैंक हैं उनको सिंगल विंडो सिस्टम के तहत लेकर के आए हैं, जिससे कि बिजनेस करना आसान हो जाए। इसकी शुरुआत वहां के राज्यपाल मनोज सिन्हा जी ने की। किसने की बेटा? मनोज सिन्हा जी ने की। गाइज ये है हमारा जम्मू एंड कश्मीर। <coughs> कब किया गया याद रखिएगा, डायरेक्ट क्वेश्चन पूछा जाएगा। 31 अक्टूबर को 2019 को। बेटा नाम या, याद कर लेना है। 31 अक्टूबर 2019 को जम्मू कश्मीर, जे एंड के और लद्दाख को अलग कर दिया गया। लद्दाख को अलग किया, डेट याद कर लेना 31 अक्टूबर 2019। 2019 <clears throat> दिखाइए नहीं दे रहा, 2019 सही जवाब होना चाहिए। अब यहाँ पे नेशनल पार्क कौन से हैं? तो आपका सिटी फॉरेस्ट नेशनल पार्क है, दांचीग्राम है, किश्तवाड़ है, हेमिस नेशनल पार्क, सब यहाँ के नेशनल पार्क है। हेमिस लद्दाख में चला गया, लद्दाख में चला गया, ठीक है ना। अच्छा गाइस बताइए, लद्दाख और से मुझे कश्मीर में जाना है तो कौन से रास्ते से जाऊं? वो कौन सा ऐसा पास है छाया जो कि हमारे कश्मीर को लद्दाख से कनेक्ट कर रहा है? ठोको जल्दी से एक बार, सभी को ठोकना है। ये कौन सा ऐसा हमारा पास है जो कि लद्दाख और कश्मीर को कनेक्ट कर रहा है? ठोकते चलना है सभी को, कोई ऐसा बच्चा नहीं होगा जो ठोके ना।
जनता बोला सर ये जो ठोक रहे हैं यहाँ पे लद्दाख और कश्मीर को जो अलग कर रहा है उसका नाम क्या है? तो गाइस यहाँ पर नाम होना चाहिए, हाँ <laughs> यहाँ पे उसका नाम है, बिल्कुल आप लोग सही बोल रहे हैं, that was the Zojila, Zojila, Zojila pass, ठीक है। अगर आप पूछेगा जम्मू कश्मीर को, जम्मू और कश्मीर को कौन सा अलग करता है? जम्मू से बेटा कश्मीर में जाना तो कौन ठोकेगा, हमको अलग करेगा। जम्मू कश्मीर को अलग कौन का पास करता है? ठोकते चलो यार, जम्मू कश्मीर को कौन सा अलग करता है? <laughs> यार ये लड़के यार कितना खतरनाक पढ़ रहे, क्वेश्चन पूछ नहीं रहे, क्वेश्चन का जवाब ठोकते चले जा रहे हैं। जम्मू कश्मीर को कौन सा पास अलग करता है? ठोकते चलो। <clears throat> तो जनता बोले है सर जम्मू कश्मीर को जो हमारा अलग करता है इसका नाम है <laughs> अबे पीर पंजाल तो रेंज का नाम है बेटा, इसका नाम है बनिहाल पास। क्या नाम है? बनिहाल पास। और सबसे पहले जवाब मेरे हिसाब से दिया हुआ है, मैं उनका नाम यहां पे लेना चाहूंगा क्योंकि उनको मिलने वाला है आज अमेजन का सौ रुपए का कूपन। बेटा संडे को बैठूंगा, जितने लोगों का कूपन है उनका नाम दे दूंगा, ठीक है ना। तो मुझे देव नारायण और देवेंद्र, ये दो लोगों में थोड़ा सा कंफ्यूजन है कि किसका मैंने नाम लिया था। थोड़ा सा ये अनिल को मैं जिम्मेदारी दे रहा हूं, सारे वीडियो देखेंगे और सबके नाम मुझे बताएंगे कि अमेजन के कूपन मैंने किसको किसको दिए हैं। मुझको पर्सनली मैसेज करेंगे, भैया उनको फ्री में एसएससी की कोचिंग दिया जा रहा है, अब उनकी जिम्मेदारी है कि अनन्या से लेकर के हमारे आज तक के जितने विनर के नाम है सबकी लिस्ट बना के आज आपको मेरे को देनी है। अनिल अगर मेरी बात सुन रहे होंगे तो। तो यहां पर सबसे पहले किसने दिया, तो मेरे को सज्जन कुमार का जवाब सबसे पहले आया है, जिनको आज मैं सौ रुपए का अमेजन का वाउचर दूंगा। कयूम का भी यहां पर जवाब दूसरे नंबर पे आया, लेकिन कयूम तुम्हारा नंबर कल आएगा, ठीक है। चलिए कोई बात नहीं, अमेजन का सौ रुपए का कूपन आज जीते हैं हमारे सज्जन कुमार, ठीक है। चलिए आगे तो बढ़ते अगला क्वेश्चन आ जाता है। <laughs> तो ये जम्मू कश्मीर के जैसे कि दूध गांव कौन बना है, तो आपको याद रखना है जेरी बस्ती का जो है वो हमारा दूध गांव बना है। तो सारी चीजें हमने यहां पर लगा दी रिवीजन करने के लिए। दो दिवसीय की दो दिवसीय विश्व शिखर सम्मेलन का भारतीय संग्रहालय का जो हमारा पुनर्कल्पना है वो किस मंत्रालय ने शुरू की है? Two day global summit on the reimaging museum in India performed by cultural ministry, textile है, कॉमर्स मिनिस्ट्री है या एजुकेशनल मिनिस्ट्री है? बेटा इजी क्वेश्चन है, ठोकते चलते। बेटा जिन लोगों को वीडियो अच्छा लग रहा है आप सभी लोग, हाँ जोसना थैंक यू, आप सभी लोगों का ये मेरा थोड़ी ना योगदान है, आप सभी लोगों ने इसको पहुंचाया है 500 के पार। अब देखते हैं 600 के पार का आंकड़ा कल से। तो यहां पे जनता बोलिए सर सही उत्तर होना चाहिए, that was the ministry of culture, सांस्कृतिक मंत्रालय जितने लोग बोल रहे हैं बिल्कुल सही उत्तर दे रहा है। तो गाइस जी किशन रेड्डी हैं, इनके बारे में पहले जान लेते हैं। ये जी किशन रेड्डी हैं जो कि हमारे कल्चरल मिनिस्टर है। गाइस इन्होंने 15 और 16 फरवरी को दो दिवसीय शिखर सम्मेलन का आयोजन किया जिसका नाम रखा गया है भारतीय संग्रहालयों की पुनर्कल्पना। याद रखिएगा वर्तमान केंद्रीय जो हमारे संस्कृति मंत्री हैं जी किशन रेड्डी ने इसकी शुरुआत की है, यह भी आपके लिए हो जाता है महत्वपूर्ण।
ठीक है, चलिए आगे तो चलते हैं। तो गाइज आज के यहीं पे क्वेश्चन होते समाप्त। कंप्यूटर जी ने आज जो है वो लग रहा है उनकी नींद नींद आने लग गई थी, जिसकी वजह से होमवर्क नहीं दिया हुआ है। तो क्वेश्चन आप लोगों को होमवर्क मैं दे देता हूं, ठीक है। होमवर्क आज पंकज सर की कलम से। सबसे पहला होमवर्क आपको बताना है, सबसे पहला होमवर्क आपको बताना है पेसो कंट्री जिन जिन की है, पेसो करेंसी, पेसो करेंसी जिन जिन कंट्रीज की है उनके नाम लिखिए, ठीक है। सभी को लिखना है यार, होमवर्क सिर्फ अस्सी लोग कर रहे हैं। पेसो करेंट्री करेंसी जिन जिन कंट्रीज की है उनके नाम आपको लिखने हैं। दूसरा है हमारे जितने भी कैबिनेट, आज होमवर्क थोड़ा सा बढ़ा देंगे भैया, ज्यादा लोग आए हैं तो जितने भी कैबिनेट मिनिस्टर है, cabinet minister, not state minister, not independent, उन सभी का संसदीय क्षेत्र, संसदीय क्षेत्र सभी की लिस्ट बनाइए आराम से। ये अभी नहीं, रात में नौ दस बजे जब भी है। तो पेसो करेंसी जिन भी कंट्रीज की है उनके नाम और जितने भी हमारे कैबिनेट मिनिस्टर हैं उनका संसदीय क्षेत्र, पहले तो उनके मिनिस्टर का नाम याद करना है, जितने भी कैबिनेट मिनिस्टर हैं और उनका संसदीय क्षेत्र कौन सा है वो आपको याद करना है। जितने भी नए बच्चे थे जिनको पीडीएफ मिलेगी, देखिए अब आपको कुछ नहीं करना है, दिन भर पढ़ाई करो, रात में आठ बजे पीडीएफ तीनों क्लास की डालेंगे, है ना, जो दिन भर में मेरी तीन क्लासेस फ्री में होती हैं, और वो आपको क्या करनी है, वो आपको रिवाइज करके सो जाना है। कल सुबह फिर उठना है, फिर से जीए पढ़ना है, ठीक है। तो रात में आठ बजे रिवीजन करना है सोते वक्त, और फिर उसके बाद से आपको दिन भर नहीं पढ़ने की जरूरत है। मैं बोल रहा हूं आपका जो है बिल्कुल बढ़िया चलेगा। तो यहां पर मैं टेलीग्राम का लिंक दे रहा हूं जितने भी नए बच्चे उन सभी लोगों के लिए, और जो लोग जुड़ चुके हैं ऑलरेडी वो बेटा मुस्कुराते रहे, है ना, और पढ़ते रहे आराम से, कोई दिक्कत नहीं है। जितने भी रिकॉर्डेड फॉर्म में देख रहे हैं वो यहाँ पर अपना क्या देख सकते हैं, मेरे कमेंट को देख सकते हैं। यहाँ पे मैं लिंक देने जा रहा हूँ, है ना। तो यहाँ पर माधव प्लीज इसको टेलीग्राम को चैनल को ज्वाइन कर लीजिएगा। आ, सारी लिंक आठ बजे रात तक, हो सकता है पहले दे दूं बारह बजे, लेकिन आठ बजे तक मैक्सिमम आपको सारी पीडीएफ मिल जाती है, पूरी एक्सप्लेन पीडीएफ मिल जाती है। आज दो बज के बीस मिनट की क्लास का होमवर्क है, इंपॉर्टेंट हेडक्वार्टर, इंपॉर्टेंट हेडक्वार्टर दो बज के बीस मिनट वाली क्लास का होमवर्क है, तो आपको भी मौका मिल सकता है यहां पर जीतने का। ये मास्टर क्लास में होती है, लिंक डिस्क्रिप्शन में, ठीक है ना। तो यहां पर हेडक्वार्टर है देवनारायण कुमार, ये थोड़ा सा देवेंद्र और देवनारायण में, तो अनिल आज ये पूरी हेल्प करेगा कि कहां कहां किसको मिला। तो bye guys, take care and जय हिंद। इसी के साथ शुरुआत करेंगे पांच सौ से आगे बढ़ने का सिलसिला।